तो हेलो भाई लोग, कैसे हो? मैं हूं एसके और आप लोग देख रहे हो SS graphics YouTube channel. So guys, आज के वीडियो में जैसा कि आप लोग ने प्रीव्यू पे देखा वैसा ही एडिट मैं आप लोग को सिखाने वाला हूँ। ओनली काइनमास्टर और नोड वीडियो से सिर्फ हम लोग सेवर इफेक्ट देने वाले। तो जितने भी एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और जो प्ले स्टोर से मिलेगा उसके लिए प्ले स्टोर की लिंक डाल दूंगा। अगर आपसे मेरे डिस्क्रिप्शन की लिंक ओपन नहीं होती तो how to open my links वाली वीडियो देख लेना, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो भी चीज़ वीडियो में यूज़ करता हूँ सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो गाइस, सबसे पहले तो आप लोग को कर लेना है आपका काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन। डिस्क्रिप्शन में मैंने मोडेड काइनमास्टर दिया जो कि किसी किसी के डिवाइस में वर्क करता है, किसी के में वर्क नहीं करता है। तो बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं, मतलब बहुत सारे तो नहीं करते, तीन चार लोग करते हैं कि उनके में काम नहीं करते हैं। तो वो लोग यूट्यूब पर सर्च करके अपने डिवाइस के लिए अलग से एक काइनमास्टर ढूंढ ले, क्योंकि मेरा काइनमास्टर जो बाकी सब में वर्क करता है और मैंने इस बार नया काइनमास्टर दे दिया है, देख लेना अगर आपके में वर्क करता है तो बहुत अच्छी बात है। और ये जो मेरे पास है वो पेड वाला है, मैंने पेड किया था, इसके लिए पे किया था, तो मुझे ये पेड वर्जन है। तो आप लोग बहुत सारे लोग पूछते हो तुम्हारा वाला काइनमास्टर दो, तो ये पे वाला वर्जन है, तो आप लोग प्ले स्टोर पे से डाउनलोड करके सिंपली उसको पे करके ले सकते हो। प्लस पे क्लिक करना है, सिक्सटीन रेस टू नाइन का प्रोजेक्ट लेना है, जैसे कि हम लोग हर बार लेते हैं, और आपको गेम प्ले इंपोर्ट कर लेना है। और गेम प्ले आप लोग कोई सा भी ले सकते हो, आपका कोई सा भी गेम प्ले आप लोग ले सकते हो। और यहाँ पे मैंने अपना गेम प्ले ले लिया और यहाँ पे मैंने इमोट किया। और यहाँ पे जो मैं करने वाला हूँ सारे घर उड़ाने वाला हूँ। तो जैसे मेरा इमोट होता है यहाँ पे, तो मैं इसको यहाँ से लेकर साइड का जो बीच में स्प्लिट कर दूँगा। और मुझे आगे का पार्ट जो है नहीं रखना है। अगर आप लोग आगे गेम प्ले रखते हो तो आगे गेम प्ले रख सकते हो, एज कंटिन्यू कर सकते हो। और साइड में आपको यहाँ पे ये वाला आइकन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है and capture and add as clip, आपको इतना कर देना और यहाँ पे ये ऐड हो जाएगा। सो इस ऐड होने के बाद आप लोगों को कर देना है एक बार बैक काइनमास्टर को और आ जाना है आपको P S C C application पे। सो गाइज, मैंने यहाँ पे P S C C application open कर लिया। प्लस पे क्लिक करना है, ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेना है, nineteen twenty by one thousand eighty का प्रोजेक्ट आपको क्रिएट करना है और प्लस पे क्लिक करना है, फोटो लेयर, फोटो लाइब्रेरी पे जाना है, पी एस सी सी का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जितनी भी चीज़ें मैं यूज़ करता हूँ सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। How to open my links वाली वीडियो देख लेना, सबको समझ आ जाएगा। कैप्चर वाला फोल्डर बन गया होगा, कैप्चर वाले फोल्डर में आप लोग को जाना है और वो वाली इमेज लेके आ जानी है। इमेज लाने के बाद आप लोग को ऐसे ही रख देना है इसको। और इसके बाद यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे ले लेना है आपको पॉलीगन सिलेक्शन टूल। इसके बाद आपको शो पॉइंटर करना है। शो पॉइंटर करने के बाद आपको ये वाले, ये राइट हैंड से इसको चलाना है और लेफ्ट हैंड से जो ये साइड में दिख रहा है उसको दबाओगे तो एक डॉट पड़ जाएगा। जैसे मैं दिखाता हूँ यहाँ पे, जैसे मेरे को डॉट रखना है तो मैं लेफ्ट वाले को टच करूँगा, डॉट रखा जाएगा। ऐसे ही करते हैं इसको, बहुत सारे लोग को समझ नहीं आता, तो ऐसे ही करके आपको पूरे घर को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं फटाफट से कर देता हूँ, मैं अभी अच्छे से नहीं कर रहा हूँ लेकिन आप लोग को अच्छे से करना है, जैसा कि मैं कर, कर रहा हूँ अच्छे से, वैसे आप लोग को अच्छे से करना है।
लेकिन मैं अभी इतना अच्छे से नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ और मैं करूँगा इसको अच्छे से। देख लो आप लोग, मैं सिखा रहा हूँ, अच्छे से सिखा रहा हूँ। और यहाँ पे मैं बस कंप्लीट करने ही वाला हूँ।
आप लोग इसको जूम अनजूम करते रहो और अच्छे से एक क्रिएट करो।
और इसके बाद ये दोनों डॉट को जो है जोड़ दो और इसके बाद इसको कर देना लेयर फ्रॉम सिलेक्शन। ऐसे ही आपको जितने भी चीज़ों को उड़ाना है वो सबको सिलेक्ट कर लेना है। सो गाइस सभी घरों का पीएनजी बना लेना है आप लोग को। मैं दिखाता हूँ कैसे करना है। सब घरों को जैसे मैंने एक को सिलेक्ट किया था वैसे आपको सारे घरों को सिलेक्ट करके बनाना है। और उसके बाद आप लोगों को घर को हटाना कैसे इमेज में, सबसे पहले घर को जो पीएनजी बना है उसको हाइड करना है, उसको करना है डी सिलेक्ट। इसके बाद आपको जाना है यहाँ पे एक स्टैम्प जैसा निशान मिलेगा, इस पर जाना है। और इसके बाद जो सोर्स है आपका, सोर्स को रखना है कुछ यहाँ पे, सोर्स को ऐसे रख देना है। और इसके बाद ब्रश का साइज़ जो आपको हंड्रेड रखना है, बहुत ही सही रहेगा हंड्रेड साइज़। और इसके बाद आपको कुछ ऐसे ऐसे करना है, फिर आपको सोर्स लेना है, फिर आपको ऐसे करना है। ऐसे सोर्स ले लेके आपको पूरा घर ऐसे हटा देना है। जैसे मैं यहाँ पे अभी सोर्स ले रहा हूँ ये वाला, और यहाँ पे ऐसा सोर्स ले रहा हूँ। सोर्स को आपको चेंज करते रहना है, नहीं तो आपका इमेज जो एकदम घटिया लगने वाला है। तो सोर्स आप लोग चेंज कर करके ये पूरा घर जो है गायब कर देना। और ये जब भी स्काई के पास स्काई के पास पहुँचता है, स्काई के पास, तो इसको ऐसे स्काई का ले लेना है आपको, जिससे कि आप लोग ऐसे कर सकते हो। देखो मैं इतना अच्छे से कर रहा हूँ। इसके बाद आप लोग ऐसे कर देना और यहाँ पे सोर्स इसको लेके आप लोग घर को जो है पूरा हटा लेना और यहाँ पे जो आपको घास फूस कर देनी है। सोर्स को आपको बदलते रहना है, याद रखना आपको सोर्स को जो है बदलते रहना, नहीं तो आपका पूरा प्रोजेक्ट जो है बेकार लगने वाला है। पहले ही बता दे रहा हूँ, सोर्स को बदलते रहना है। यहाँ पे देखो हमारा ये जो घर हट चुका है, मैंने अच्छे से नहीं किया लेकिन आप लोग अच्छे से करना, मैं इसको अच्छे से करके दिखाता हूँ आप लोग को। सो गाइस यहाँ पे देख लो आप लोग, मैंने ये पूरा घर का जो हटा दिया, दोनों तीनों घर हटा दिए और तीनों घर के जो पीएनजी बना लिए, सबको हाइड करके रखा है। सबसे पहले आपको करना है कि इसको डन करना है और सेव करना है। सेव किया, इसके बाद आप लोग को आ जाना है वापस से आपके जो सेव हुआ था, ये सेव हुआ यहाँ पे, तो इस पर आ जाना है और यहाँ पे आपको इसको हाइड करना है और तीनों घर को ऐसे करके विजिबल करके आपको सेव और कॉपी कर लेना है। सेव और कॉपी करने के बाद आपको नीचे शेयर का आइकन मिलेगा, यहाँ पे इस पे दबाना है, सेव टू गैलरी करना है, पीएनजी में करके दोनों इमेज को आपको सेव कर देना है गैलरी में। और इसके बाद आपको आ जाना है बैकग्राउंड इरेजर में। सो गाइस बैकग्राउंड इरेजर में मैं किस लिए कैरेक्टर का पीएनजी बनाने के लिए, ये जो कैरेक्टर है इसका पीएनजी बनाने के लिए, क्योंकि और बहुत ही हार्ड होता है वो करो तो, मतलब अगर मैं इसको रिमूव डॉट बीजी में लेके जाऊँगा तो सब कुछ मिट जाएगा। आपको सबसे पहले मैनुअल में आ जाना है, जैसे मैंने पिक लिया था वैसे आप लोग ला लेना, और मैनुअल इरेजर में जाके आपको इरेज़ करना चालू कर देना है। अच्छे से इरेज़ करना है आपको, सारा जो इसका जो बैकग्राउंड है आपको पूरा हटा देना है कैरेक्टर को छोड़ के। आप लोग को शायद ये पता भी होगा ये वाला पार्ट आप लोग कैसे कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे पूरा बना लेता हूँ कैरेक्टर का पीएनजी फटाफट। सो गाइस उसके बाद आपको बैकग्राउंड ऐसे ऐसे करके इरेज कर देना है। मेरा कैरेक्टर का पीएनजी बनने ही वाला है।
सो गाइस कैरेक्टर का पीएनजी बन जाने के बाद आपको राइट कॉर्नर ऊपर पे डन करना है, फिर यहाँ पे वन रहने देना और सेव कर देना है और फिनिश कर देना है, आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। इसको आ जाना है नोड वीडियो पे। नोड वीडियो पे आने के बाद आप लोग को प्लस पे क्लिक करना है और न्यू वाला प्रोजेक्ट बन जाएगा। डिस्क्रिप्शन में जो नोड वीडियो दिया है उसको ही डाउनलोड करना, तभी आपके में ये सब इंटरफेस आएगा, अदरवाइज़ नहीं आएगा। मीडिया पे क्लिक करना है, इमेज जाना है। इमेज पे जाके आपको तीनों घरों का पीएनजी ला लेना है, जो कि आप लोग ने थ्री हाउस को कट करके बनाया था। तो ये थ्री हाउस का पीएनजी आ चुका है। और इसके बाद आपको करना है कि यहाँ पे थ्री जो इधर लाइन दिखेगी उस पर क्लिक करना है, convert to light saber. Light saber पे कन्वर्ट हो जाने के बाद आपको ये वाला जो इमेज था जो लिया था आपने घर को, उसको डिलीट कर देना है सिंपली। और सबसे पहले तो ये अलग अलग घर को सिलेक्ट कर लेता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ लगती है। तो यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिसिटी लिखा होगा, उस पर जाना है, इलेक्ट्रिसिटी को फिर से सिलेक्ट कर देना है इलेक्ट्रिसिटी पे। और इसके बाद आपको कलर चेंज करना है, तो आपको करना है कि कलर को मैं इस बार रखूँगा येलो यहाँ पे, और येलो रखने के बाद मैं इसको जो है ब्लैकिश कर दूँगा, थोड़ा ब्लैकिश टाइप में कर दूँगा, जिससे कि ये अच्छे से दिखे। और उसके बाद दूसरे पे जाऊँगा और इसको भी कुछ कलर चेंज कर दूँगा और सबके कलर मैं चेंज कर देता हूँ। सो गाइस यहाँ पे मैंने तीनों को ऐसे ही कर दिया था और उसको ऑरेंज कर दिया था, इसको ग्रीन कर दिया था, वगैरह वगैरह कर दिया था और ये बहुत ही अच्छा दिख रहा है। उसके बाद आपको इसका एक्सपोर्ट कैसे करना है, नीचे आपको एक्सपोर्ट का दिखेगा और यहाँ पे सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना, आपका एक्सपोर्टिंग चालू हो जाएगा। सो गाइस एक्सपोर्ट फिनिश हो जाने के बाद आप लोग को होम पे क्लिक कर देना, आप होम पे पहुँच जाओगे। प्लस पे क्लिक करके न्यू प्रोजेक्ट लेना है और न्यू प्रोजेक्ट लेने के बाद आपको यहाँ पे जाना है और मीडिया पे जाना है, इमेज पे जाना है। इमेज पे जाने के बाद आप लोग को कैरेक्टर का जो है पीएनजी ले लेना है। यहाँ पे मैं गलती से घर का ही उठा लाया, फिर से आपको जाना है मीडिया, इमेज और कैरेक्टर का पीएनजी ले लेना है और आपको ड्यूरेशन जो है कम कर देनी है वीडियो की। और रूट पे जाना है आपको, रूट पे जाने के बाद आपको इधर खोल लेना है इसको, फिर आपको जो ड्यूरेशन है वीडियो की कम कर देनी है, तकरीबन ज़ीरो पॉइंट फोर कर देना है। बस आपका जो चार सेकंड का वीडियो जो है बन जाता है। यहाँ पे देखो ये इमेज की ड्यूरेशन ज़्यादा हो गई है, लेकिन आपको दस के पास जाना है और ये दो डॉट को मिटाना नहीं है, आपको कुछ भी मिटाना नहीं है, तो यहाँ पे रखना है और आपको उंगली से इसको लाना है पॉइंटर को वहाँ पे और ज़ीरो पॉइंट फोर कर देना है। तो यहाँ पे आपका जो चार सेकंड का क्लिप बन जाता है और इसको भी कर देना है कन्वर्ट टू लाइट सेवर। और लाइट सेवर करने के बाद यहाँ पे मैं टच नहीं हुआ लगता है, लाइट सेवर करने के बाद यहाँ पे हो गया आपका। फिर ये वाली इमेज को जो है डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद आपको लाइट सेवर पे आ जाना है और लाइट सेवर पे आने के बाद आपको इलेक्ट्रिसिटी को फिर से एक बार सिलेक्ट कर देना है। थोड़ा सा ग्लिचेस है इसमें, सॉल्व करते तो बहुत अच्छा है। और इसके बाद आप लोग इसका कलर चेंज करना चाहो तो यहाँ पे से जाके आप लोग कलर चेंज कर सकते हो और थोड़ा ब्लैक में रखना, जिससे आपका ग्लो एकदम सही आएगा। उसके बाद आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करना है और आपके एक्सपोर्टिंग ख़त्म होने के बाद आपको फ़ोन को छूना नहीं बिल्कुल भी, एक्सपोर्ट चालू होने का फ़ोन को छुओगे तो एक्सपोर्टिंग बंद होने के चांसेस होते हैं, तो फ़ोन को छूना नहीं है। और इसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है, एक्सपोर्टिंग चालू हो जाएगी और डायरेक्ट वीडियो एक्सपोर्ट होने के बाद आपकी गैलरी में पहुँच जाएगा। सो गाइस इसके बाद आपको ओपन कर लेना है आपका काइनमास्टर और पिछला वाला प्रोजेक्ट आपको ओपन करके एडिट पे जाना है सिंपली उस प्रोजेक्ट के, और सबसे स्टार्टिंग में आ जाना है। और सबसे पहले आपको लाना क्या है, इमेज पे जाना है और जो Ps cc में हम लोग ने बनाया था बैकग्राउंड, Ps cc में जाना है और बैकग्राउंड में से जो घर को हटाया था वो वाला बैकग्राउंड लेके आना सिंपली पहले तो यहाँ पे।
ये हो गया इतना। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे ऐसे करना है, ऐसे, ताकि ये स्टार्टिंग में आ जाए। और इसके बाद आपको जाना है यहाँ पे मीडिया पे और आपको जाना है नोड वीडियो की वीडियो पे और आपको घर के पीएनजी लेके आने। घर के पीएनजी को कुछ ऐसे सेट कर देना है और नीचे जाना है ब्लेंडिंग पे। ब्लेंडिंग पे जाके आपको कर देना है इसको लाइटन। लाइटन करने के बाद आपको ये जो इमेज था आपका, तो इमेज का थोड़ा सा कलर ग्रेडिंग कर दो, जिससे कि थोड़ा सा इसको डार्क थीम बना दो, ब्राइटनेस को कम, कॉन्ट्रास्ट को ज़्यादा, सिचुएशन को जो है पूरा आपको घटा देना है, जिससे ब्लैक एंड वाइट फ़ोटो आपका क्रिएट हो जाता है। और इसके हिसाब से आपको पूरे जो क्लिप्स है उनको कट कर लेनी है। और इसके बाद यहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे आने के बाद आप लोग को ला लेना है आपके घर का पीएनजी, जो आपने होम का पीएनजी, घर का पीएनजी जो भी बोलो, जो बनाया था उसको जाना है Ps cc वाले पे से और लेके आ जाना है और इसको कर देना है कुछ ऐसे। और आपको इसकी की फ्रेम्स में आना है। सबसे पहले तो आपको एडजस्ट कर लेना है घरों को अच्छे से और ऐसे हाथ से एडजस्ट करना है, की फ्रेम्स पे आना है और कुछ यहाँ पे पहुँच के आपको ऐसे कर देना है। और फिर इसके बाद वीडियो को हिलाना नहीं है, फिर की फ्रेम्स पे आना है और इनको भी कुछ ऐसे यहाँ पे पहुँचा देना है। और जो ये वाला है थोड़ा सा आपको अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, तो इसके लिए आपको करना क्या है, इसके भी एडजस्टमेंट पे जाना है। एडजस्टमेंट पे जाने के बाद आपको कॉन्ट्रास्ट को बढ़ाना है और इसके बाद आपको वाइब्रेंस को भी बढ़ा देना है, जिससे इसमें एक अलग सा ही लुक आ जाता है, क्योंकि देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। और इसके बाद आपको फिर से लेयर मीडिया पे जाना है। लेयर मीडिया पे जाने के बाद आपको नोड वीडियो वाले प्रोजेक्ट पे से कैरेक्टर का भी जो सेबर है वो लेके आना है, इसको फुल कर देना है। और इसके बाद आपको इसको कर देना है लाइटन। पहला वाला भी जो था हम उसको भी लाइटन कर देंगे तो बहुत ही अच्छा दिखेगा। मैंने क्या किया मुझे याद नहीं, लाइटन ही करना था, लाइटन ही किया है हमने। और इसके बाद आपको जाना है और कैरेक्टर का पीएनजी ला लेना है। कैरेक्टर का पीएनजी आप लोग ने बैकग्राउंड इरेजर में बनाया होगा तो इरेजर नाम के फोल्डर्स में सेव होगा। इसके बाद आपका इतना बन जाने के बाद आपको मीडिया पे जाना है और आपको डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो मिल जाएगी, उसको इंपोर्ट कर लेना। वीडियो इंपोर्ट करने के बाद आपको वीडियो पे जाना है जो आपने वीडियो इंपोर्ट की है और उस पर आपको एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर लेना और वीडियो को सिंपली डिलीट कर देना है। और जो ऑडियो है इसको यहाँ पे ऐसे करना है और आगे का जो पार्ट है उसको जो है आपको ट्रिम कर देना है। और इसके बाद आप लोग कोई सा भी सॉन्ग लगा दो और आप लोग को वीडियो का फेड इन और फेड आउट ऑन रखना है, ऑडियो का भी फेड इन और फेड आउट ऑन रखना है। इसके बाद जो है हमारा बन चुका है, आप लोग देख सकते हो अभी, ये देख लो आपकी स्क्रीन पे चल ही रहा है। और यहाँ पे आपको कोई भी सॉन्ग लगा देना है जिससे ये बहुत ही अच्छा लुक आएगा और सॉन्ग के बाद तो बहुत ही अच्छा लगने वाला है। और यहाँ पे हम लोग एक तो बीट टाइप डाल देते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे बीट डालने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको आ जाना है एनिमेशन पे और यहाँ पे से जाके आपको गेट मोर पे क्लिक करके आपको ये ट्रांजेक्शन इफ़ेक्ट में कोई भी एक ट्रांजेक्शन जैसे मैं देख लेता हूँ, तो आपको एक्सलेशन वाला एक्सेलरेशन वाला आपको डाउनलोड कर लेना है। और एक्सेलरेशन को मैं ऐसे नाम प्रोनाउंस नहीं हो रहा है, सॉरी, और इसको 0.5 कर देना है। और इसके बाद ये कुछ ऐसा लगेगा और इसके बाद जब ये आएगा तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद जो आपकी लेयर्स है सारी पीछे चली जाएंगी, तो इनको एक एक करके आगे ला लेना अच्छे से, सबको मैं आगे ला लेता हूँ। और इसके बाद आपको इसको एक्सपोर्ट कर देना है और ये बहुत ही अच्छा दिखने वाला है एक्सपोर्ट होने के बाद। तो गाइस मैंने यहाँ पे सबको आगे ला लिया। यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जितना हो सके हर प्रोजेक्ट को हाई क्वालिटी में सेव करना है, तभी आपकी प्रोजेक्ट की क्वालिटी घटेगी नहीं, अदरवाइज़ आपकी प्रोजेक्ट की क्वालिटी घट जाएगी। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को ऑल पे सेट कर दो। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।